हेलो दोस्तों जैहिन मैं संजय सिंग आपका स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूट्यूब चैनल सरकारी बापू में आज की वीडियो में आप लोगों को डिस्टिक कोट पलवल में जो अभी वेकेंसी आई है उसके बारे मैं इस वीडियो में बताने कोशिश करूंगा त तो सबसे पहले देख लेते हैं जो कौन-कौन सी पोस्त आई है अगा दिस्टिक न सेशन कोट पलवल इनवाइट सेप्लिकेशन फॉर दफॉलोंग वेकंसी यह आपकी पैसिकली क्लर्क स्टेनोग्राफर और ड्राइवर की पोस्त आई है क्लरक की 22 पोस्त स्टेनोग्राफ देख लेते हैं क्लरक के लिए जो कालिवकेशन चाहिए वह है नॉर्मल आपकी जो ग्रेजुशन आपकी डिग्री है ग्रेजुशन हो या बीटे हो वह एलिजिबल होगा उसके लावा है ही मस्ते प्रोफिशेंसी इन ओपरेशन ओंपिटर्स क्लरक है तो यानि उसके कंपि टोप 80 वर्ड्स पर मिनिट इंग्लिश एंड 20 वर्ड्स पर मिनिट इन ट्रांस्क्रिप्शन ओप दसेम टिक इस टेनोग्राफर के लिए आपको नॉर्मल एक कंपिटर की नॉलेज चाहिए इसमें टापिंग स्पीड मांग नहीं रखी है और इस्टेनोग्राफर के लिए असी वर्ड पर मिनिट आपका टाइपिंग्रेस्ट होगा उसके लिए ड्राइवर के लिए क्या चाहिए आपको मिडल मिडल पास होना चाहिए और वेलिड लाइसेंस ओप एल्टीवी और केंड़ेट शुड नॉट हैव कन्विक्टिट एनी अदर ठीक एदर केंड़ेश इसके लावा और देख लेते हैं जो इसका एक्जाम और इसका एक्जाम की जो उमर के हैं वह इसके लिए अपलाई कर सकते हैं इसके लावा और देख लेते हैं जो इसका एक्जाम क्राइटेरिया है इसके लिए क्या होगा आपका नॉर्मल कोशन वह होगा एक तो इंग्लिश कंपोजिशन एंड जेनरल नोलेज पहला है इंग्लिश कंपोजिशन जो आपके नॉर्मल आपके जो हाई कोड के सबोडिन रिचेट क्लक्स की जो पोस्ट निकलती है पंजाब एंध हर्यान ही कोड की तो उसका जो एक्जाइम क्राइटेरिया वही सेम इसमें फोलो किया गया है उसमें भी सेम कॉश्चन पेपर इसी टाइप से आता है पहला पेपर इंगलिश कम पोजीशन को होता दूसरा होता है आपके 40% होने चाहिए और 33% दोनों इंडिविजल जो कॉश्चन जो इंगलिश मोर्जजी के का है उसमें 33% कॉलिफाइंग मांग्स होने चाहिए और एग्रिकेट होने चाहिए आपके 40% एक राइटेरिया अच्छा इसमें इन्होंने मेंशन कर दिया है कि आपका टाइप टर मिनिट और 30% एक उक्षाब इसके लाबान्द पर सेंट र्मिन ब्रेट पर मिनिट होनी चाहिए छीए ड्राइवर के लिए क्लिए क्लिए आपका रिकार एक्षाム होगा और उसके लावा इसमें है आपका व ड्राइविंग टेस्ट हो यह है बेरली आपकी एड होक बेसिस पे पर्मानेट भरती नहीं है तो एक चीज़ दियान लगना आजकल बेरोजगारी का माहूल चल रहा है रिहना में तो अगर आप कुछ नहीं करते हैं इससे बढ़िया तो आप एड होक बेसिस की टाइम पिरियड है तो क्या होता है कि छे महीने के टाइम पिरियड के बाद नॉर्मली लोगों को रिलीव नहीं करते अधिक तर जो आपके डिस्टिक और सेशन कोर्ट है पुरे हरियाना में वहाँ पे एड होक बेसिस के जो बन्दें वह काफी टाइम से उसमें लग रहे हैं तो और इसका जो बेसिक पे आपको सिंपल इसका बेसिक पे मिलेगा 25-500 इनिशल पे होता है जो आपकी बेसिक पे आपकी है इसके लावा आपका और कुछ आपको इसमें और कोई लाउंस मिलते नहीं है जो एड होक बेसिस की जोब होती है और उम्मिद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट करना और चैनल को सबस्राइब करना बिल्कुल भी ना बोलना जै हिन जै भारत